दोस्तों ये है Motorola one fusion plus, जहां पर आपको मिलता है कुछ इस तरीके का अप एंड डाउन होने वाला एक पॉपअप कैमरा। अब इसकी हेल्प से आपको फ़ायदा ये होता है कि अगर आप कभी भी वीडियोज़ ये सब देखते हैं तो आपको कहीं भी बेजल, कहीं भी मतलब जो फालतू के नॉच और जो पंच होल रहते हैं वो सब देखने को नहीं मिलते हैं। लेकिन यार सेम टाइम में प्रॉब्लम ये हो जाती है कि ये जो अप एंड डाउन होने वाला जो आपको पॉपअप कैमरा दिया जा रहा है वो कितना ड्यूरेबल है, ऊपर से नीचे गिरेगा तो क्या वो ख़राब हो सकता है या फिर नहीं। अगर आपने इसे जीन्स के अंदर बहुत दिनों के बाद वैसे निकाला हूँ क्योंकि घर पे रहना रहता है तो जीन्स ये सब पहन के बाहर नहीं जाता, हालांकि जो भी है, तो इसके अंदर अगर आपने डाल के रखा है और आपको कोई वीडियो कॉल कर देता है चुपके से तो ये बाहर निकलेगा या फिर नहीं। मतलब घुमा फिरा करके बहुत सारे सवाल यार रहते हैं लोगों के मन में, क्योंकि पॉपअप कैमरा जो दिया गया है। तो वेल, आज के इस वीडियो में मैं आपके हर एक डाउट को क्लियर करूंगा tech guide स्टाइल में, तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अच्छा लगता है वीडियो यार तो किस बात का वेट कर रहे हो, लाइक कर दो ताकि मुझे भी पता चले कि आप इस वीडियो को एंजॉय कर रहे हैं। तो सबसे पहला जो टेस्ट हम करने वाले हैं वो है इसका सेल्फी कैमरा को ऑन करेंगे और एक पिक्चर निकालेंगे कुछ इस तरीके से। और मान लिया जाए पिक्चर निकालने के क्रम में ये ऊपर से नीचे गिरता है तो देखते हैं कि ये अंदर जाता है या फिर नहीं। तो यहाँ पर से लाइव डेमो आप सभी के सामने है। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि ये अंदर जा चुका है। इसी तरीके से एक बार मैं आपको दोबारा से करके दिखा रहा हूँ। आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि कैमरा मोड ऑन किया हुआ है, यहाँ पर से पॉपअप निकला हुआ है बाहर और यहाँ पर से ये गिरेगा तो ये अंदर जा चुका है। तो यहाँ पर से ये तो पता चल गया कि अगर आप पिक्चर निकालते हैं और ये ऊपर से नीचे गिरता है तो ये अंदर चला जाएगा इसका पॉपअप कैमरा। दूसरा जो टेस्ट हम करने वाले हैं वो है इसके वीडियो मोड में जा करके हम रिकॉर्डिंग ऑन करेंगे और मान लिया जाए कि अगर आप रिकॉर्डिंग करते वक्त इसे ऊपर से नीचे गिराते हैं तो क्या रिकॉर्डिंग होता रहेगा या पॉपअप कैमरा अंदर जाएगा। तो रिकॉर्डिंग यहाँ पर से आप देख सकते हैं स्टार्ट हो चुका है। मैं यहाँ पर से गिराने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पर से थ्री टू वन, तो आप देख सकते हैं कि ये अंदर जा चुका है। यानी कि वीडियो भी अगर आप रिकॉर्ड करते हैं तो वीडियो बंद हो जाएगा, इसका पॉपअप कैमरा अंदर जाएगा, जो कि मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो अभी तक आपने एक चीज़ नोटिस किया कि ये कभी भी ऊपर से नीचे गिरता है तो इसका पॉपअप कैमरा अंदर तो चला जाएगा, लेकिन यार एक चीज़ मैं आपको बता देता हूँ कि अगर ये बहुत कम हाइट से गिरेगा तो जब तक ये अंदर जाएगा तब तक मे भी इसका पॉपअप कैमरा हिट कर जाए ज़मीन के ऊपर। तो अगर ठीक ठाक हाइट से गिरेगा तो बच जाएगा, बट वही है कि एकदम बहुत नज़दीक से गिरने पे मे बी ये जब तक अंदर जाएगा तब तक ये टच कर जाएगा ग्राउंड को। तो ये चीज़ है जो कि आपको ध्यान रखना है। लेकिन मुझे अच्छा ये चीज़ लगा कि यार आप वीडियो रिकॉर्ड करो या कुछ भी करो अंदर चला जाता है, जो कि मुझे काफ़ी अच्छी बात लगी। तीसरा टेस्ट मैं करना चाहता हूं कि अगर मान लिया जाए आप कोई एप्लीकेशन का इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे कि यूट्यूब पे आप मेरे वीडियोस को देख रहे हो मान लिया जाए, और अगर उसी वक्त आपको व्हाट्सएप के ज़रिए किसी ने कॉल किया तो देखते हैं कि क्या इसका पॉपअप कैमरा ओपन होता है या फिर नहीं। तो लाइव डेमो आप सभी के सामने है, यहाँ पर से आप क्लियरली देख सकते हैं यहाँ पर से इनकमिंग कॉल आ चुका है वीडियो कॉल के माध्यम से हमने यहाँ पर से व्हाट्सएप से कॉल किया है, जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं। और यहाँ पर से डिक्लाइन और आंसर करने का ऑप्शन आया है। पॉपअप कैमरा अभी तक बाहर नहीं निकला है। चौथा टेस्ट हम यहाँ पर करना चाहेंगे कि अगर मान लिया जाए आप क्रोम ये सब में कोई भी वेबसाइट को विजिट किए हो या फिर आप मेरे वेबसाइट को विजिट किए हो मान के चलो, और उस बीच में अगर आपको कॉल आता है व्हाट्सएप के जरिए, तो क्या ये दोबारा से ऑन होगा या फिर नहीं। लाइव डेमो आप सभी के सामने है, आप यहाँ पर से देख सकते हैं कि कॉलिंग हो रहा है लेकिन पॉपअप कैमरा नहीं निकल के आया। तो मैं यहाँ पर से कट कर सकता हूँ, आंसर करूँगा तो यहाँ पर से पॉपअप कैमरा निकल जाएगा, जो कि बहुत ही बेसिक सी बात है। तो यार अभी तक तो सब कुछ ठीक जा रहा है, लेकिन दोस्तों जैसे ही आप इस स्मार्टफोन को नॉर्मली रखते हो टेबल के ऊपर, यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रीन लॉक है और उस बीच पे अगर कॉल आता है तो यहाँ पर से रिजल्ट आपके सामने रहेगा, इसका पॉपअप कैमरा निकल जा रहा है, जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं। तो यहाँ पर से फिलहाल मैं कट कर दे रहा हूँ। इसके बाद जो मैं टेस्ट करके दिखाने वाला हूँ, मान लिया जाए ये इस तरीके से यहाँ पर से रोटेट करके रखा हुआ है, इस बीच में अगर आपको कॉल आता है WhatsApp call, तो यहाँ पर से अगेन आप देख सकते हैं इसका पॉपअप कैमरा बाहर की तरफ निकल जा रहा है। तो यहाँ पर सब कुछ ठीक था, बट वही है कि लॉक स्क्रीन में ये चीज़ काम नहीं कर रहा है, जो कि आपने देख लिया। अब जो दूसरा एप्लीकेशन का मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ वो है यहाँ पर से google duo, क्योंकि आप में से काफ़ी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पर से आपको मैं दिखाऊंगा कुछ अलग-अलग ऑप्शंस। तो जैसे ही आपको एक वीडियो कॉल आता है, चाहे आपने स्क्रीन ऑन रखा है, तो इस तरीके से यहाँ पर से आपको ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं। फिलहाल के लिए मैं इसे कट कर रहा हूँ। मान लिया जाए आपने कोई एक एप्लीकेशन को इस्तेमाल किया, जैसे कि मैंने आपको दिखाया यूट्यूब, और उस बीच में अगर आपको कॉल आता है google duo की मदद से, तो यहाँ पर से ये ऑन हो चुका है। यानी कि google duo को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि ये ऑन होगा या फिर नहीं, ये हर केस में ऑन हो रहा है, जो कि आप यहाँ पर से देख सकते हैं। एक ऑप्शन और मैं आपको दिखाता हूँ। मान लिया जाए कि आपका स्क्रीन लॉक है और उस बीच पे कॉल आता है, तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं अगेन ये ओपन हो जा रहा है, जो कि आपके सामने है। तो यहाँ पर से google duo में मैंने एक चीज़ नोटिस किया कि ये बार बार ऑन हो रहा है। व्हाट्सएप में आपने देखा कि केवल स्क्रीन लॉक था, तब जाकर के इसका पॉपअप कैमरा बाहर की तरफ निकल रहा था। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको बहुत सारे टेस्ट दिखाया है, वैसे और टेस्ट दिखाऊंगा। मैं आपको बस ये बोलना चाह रहा हूँ कि अगर आप इंजॉय कर रहे हैं और वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कर दो, ताकि मुझे भी पता चले कि आपको कैसा एक्सपीरियंस मिल रहा है। अब जो नेक्स्ट टेस्ट मैं करने वाला हूँ वो अपने स्मार्टफोन को अपने जीन्स के पॉकेट के अंदर रखूँगा, देखते हैं कि क्या होता है अगर हमें व्हाट्सएप के ज़रिए कॉल आता है। तो यहाँ पर से कुछ इस तरीके से लोग यहाँ पर से ऐसे रखते हैं, मैं भी वैसे ही रखने की कोशिश करता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझा पाऊँ। यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि ये मैंने रख दिया। अब मैं यहाँ पर से कॉल करता हूँ वीडियो कॉल, तो देखते हैं कि रिजल्ट क्या निकल के आता है। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं छुटकू सा निकल गया पॉपअप कैमरा, जो कि आपके सामने है दोस्तों। यहाँ पर मतलब कि पॉकेट में अगर आप रखते हो तो ये बाहर की तरफ निकल जाएगा। इसको मैं रिवर्स करके एक बार और ट्राई करता हूँ, देखते हैं कि उस बीच में क्या होता है। हालांकि मुझे लगता है कि ये निकला ही हुआ रहेगा, देखते हैं रिजल्ट सब कुछ आपके सामने मैं फेयर रखने के लिए कर रहा हूँ।
तो यहाँ पर से मुझे आवाज़ तो आ गई है पॉपअप कैमरा की निकलने की, देखते हैं। तो आप देख सकते हैं छोटे वाले भाई साहब यहाँ पर से निकल के बाहर खड़े हैं। नेक्स्ट जो टेस्ट हम करने वाले दोस्तों वो है नॉर्मल मेरे को कॉल आएगा, वीडियो कॉल, जो कि मेरे जियो के सिम में आएगा। यहाँ पर से कोई इंटरनेट मैं यूज़ नहीं कर रहा हूँ, जो कि आप शायद से ऊपर की तरफ देख पा रहे होंगे। तो चलिए यहाँ पर से हम टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉल आ चुका है, लेकिन पॉपअप कैमरा बाहर नहीं निकला। मैं इस पर आंसर पे क्लिक करता हूँ, उसके बाद आप यहाँ पर से देख पाओगे कि यहाँ पर से पॉपअप कैमरा बाहर की तरफ निकला। पता नहीं ये दोबारा अंदर क्यों गया था, I don't know about that, but फिर भी जब आप आंसर करते हैं तब जाकर के इसका पॉपअप कैमरा निकलता है। एक बार मैं आपको और डेमो दिखाता हूँ, उसके बाद मैं इसे जींस के अंदर रखूंगा और उसके बाद देखेंगे कि क्या निकल के आता है रिजल्ट। देखते हैं कॉल आता है तो आप देख सकते हैं कि जैसे इस तरीके से कॉल आता है तो यहाँ पर से पॉपअप कैमरा बाहर की तरफ निकल चुका है। अब मैं यहाँ पर से जब भी बात करूँगा तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि पॉपअप कैमरा बाहर की तरफ नॉर्मली निकला हुआ है। अब यहाँ पर से नेक्स्ट बात करते हैं जीन्स के अंदर रख के कि ये क्या रिजल्ट देता है हमें। तो यहाँ पर से कॉल आ चुका है। अगर मैं आपको बाहर की तरफ निकाल करके दिखाऊं तो आप देख सकते हैं ये ओपन किया हुआ है जो कि आपके सामने है, कुछ इस तरीके का रिजल्ट आपको देखने को मिल जा रहा है। तो यहाँ पर मैंने आपको बहुत अलग अलग केसेस बताया, मुझे काफ़ी अच्छा लगा इस तरीके का वीडियो बना करके। वैसे दोस्तों यहाँ पर दो सवाल जो है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसके बारे में आपको जानना ज़रूरी है, मैं टेक्निकली आपको बताता हूँ। पहला सवाल कि अगर इस तरीके से ये रखा हुआ है या फिर कहीं भी रखा हुआ है और इस तरीके से कॉल आ जाता है, बाहर निकलता है, तो ये प्रॉब्लम है या फिर नहीं, इससे कंसर्न होना चाहिए या फिर नहीं। तो जी हाँ, बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि मान लिया जाए आप कोई ऐसे जगह रखे हो जो कि कुछ इस तरीके से, कई दफ़ा होता है ना कि कहीं भी हम रख लिए कुछ ऐसे वैसे जैसे तैसे रख दिए, चार्ज करना है कुछ ऐसे लगा के चार्ज कर रहे हैं ऊपर से लटका करके, और ये इस तरीके से रखा है और उस बीच में कोई कॉल कर देगा तो ये ऊपर उठ जाएगा। तो यार ये एक कंसर्न आ जाता है क्योंकि मोटराइज्ड मैकेनिज्म है और ये ख़राब होगा तो दिक्कत आ जाएगी। लेकिन हाँ, अच्छी बात ये है कि यार बहुत सारे अलग अलग टेस्ट परफॉर्म किए हुए रहते हैं, तो यहाँ पर ज़्यादा घबराने वाली बात नहीं है। लेकिन हाँ, ये एक कंसर्न है जो कि आपको ध्यान में रखना है। दूसरा प्रॉब्लम कि क्या ये जो प्रॉब्लम है काइंड ऑफ ये फिक्स हो सकता है या फिर नहीं, तो इसका आंसर भी है हाँ। तो यार आप घबराओ मत, लेकिन वही बात है कि कंपनी कब तक इसका सॉफ्टवेयर अपडेट रिलीज करती है, ये वाले चीज़ को फिक्स करेगी, तब जाकर के आपका ये जो प्रॉब्लम है काइंड ऑफ जो कि ऊपर बाहर निकल जाता है, तो यार ये फिक्स होगा। अब आपने काफ़ी दफ़ा देखा होगा कि पॉकेट मोड करके एक ऑप्शन रहता है, बट इस फ़ोन में यानी कि स्टॉक एंड्रॉयड है तो वो ऑप्शन यहाँ पर नहीं दिया गया है। बट जहाँ तक मैं सोच पा रहा हूँ कि ये ऑप्शन अगर मिल जाता है तो शायद से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि जो पॉकेट मोड होता है उस पर होता क्या है कि ये सेंसर यहाँ पर लगा रहता है, तो जब भी आप इस फ़ोन को कहीं भी रखते हैं जहाँ पर लाइट का सोर्स नहीं आता है तो उस वक्त ना तो डिस्प्ले ऑन होगा और ना ही आपका पॉपअप कैमरा ऑन होगा। तो वो फीचर की रिक्वायरमेंट है यहाँ पर जो मिसिंग है, जब भी वो आएगा तभी जाकर के ये प्रॉब्लम फिक्स हो सकता है या कोई भी ओटीए अपडेट की मदद से इसको फिक्स किया जा सकता है। तो हार्डवेयर में कोई ऐसा इशू नहीं है, सॉफ्टवेयर में ये एक इशू है जो कि अगर मोटोरोला चाहे तो फिक्स कर सकता है। तो यार ये था मेरा पूरा टेक इस पर्टिकुलर फ़ोन के रिगार्डिंग। मैंने काफ़ी अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश की। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना। आपका क्या थॉट है, कैसा लगा आपको ये कंटेंट, कमेंट कर देना ताकि मुझे भी पता चले। और साथ ही साथ चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन भी प्रेस कर लेना। तो मैं हूं आपका दोस्त अभिजीत, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.